दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो मैं लेके आ चुका हूं आज एक नया वीडियो, कुछ नया टॉपिक। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है, तो आप इस वीडियो को कर देना लाइक और आप हमारे चैनल पे नहीं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको ये घंटी दिखाई दे रही है, इस घंटी को ऑल पे सेट कर देना ताकि हम कोई भी नेक्स्ट वीडियो लेके आए वो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आए। तो आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूं कि आप अपने गूगल पे एप्लीकेशन के अंदर में से qr code kaise निकाल सकते हो। अपना क्यूआर आप Google application Google Pay application से अपना qr code बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। बट आप लोगों को समझ नहीं आ रहा कि आप कैसे निकाल सकते हो qr code, तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप मत करना अगर आपको qr code निकालना है गूगल पे से। तो गाइस, अब आपको अपने फ़ोन के अंदर जहाँ कहीं भी गूगल पे एप्लीकेशन हो तो आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पे गूगल पे एप्लीकेशन को कुछ इस प्रकार ढूंढ लेना है। मेरे फ़ोन में अभी गूगल पे ये देख सकते हो, यहाँ पे ये रहा गूगल पे। आपके फ़ोन में जहाँ कहीं भी हो इसे ओपन कर लेना। गूगल पे को ओपन करने के बाद में गाइस जब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है अब आपको मैं आगे बताता हूँ। तो गाइस अब आपको यहाँ पे एक ऊपर ही ऊपर आपको एक अपनी प्रोफाइल दिखाई देगी। आपको सिंपली इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। राइट साइड में दिखाई दे रही है इसके ऊपर, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में गाइस अब आपको यहाँ पे एक स्कैनर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे राइट साइड में अपनी प्रोफाइल के नाम के नीचे आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में गाइस आपका qr code दिखाई दे देगा। यहाँ पे मेरा यहाँ पे अभी खाता जुड़ा हुआ नहीं है, इसीलिए यहाँ पे qr code दिखाई नहीं दे रहा है। अगर आपका खाता जुड़ा होगा इस नंबर से तो आपको qr code देखने को मिल जाएगा। I hope आपने हमारे इस वीडियो को पूरा देखा होगा शुरू से लेकर लास्ट तक, तो आपको समझ में आ गया होगा कि आप qr code kaise निकाल सकते हो अपने गूगल पे एप्लीकेशन में से। I hope आपको समझ आ गया तो आप इस वीडियो को कर देना लाइक और आप हमारे चैनल पे नहीं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। बाकी मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, अपना ख्याल रखना, धन्यवाद।